राम राम जी, आज आप सभी का स्वागत है lala ji ka dhaba में। आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं आलू गोभी की मस्त सब्जी। ये जो आलू गोभी की सब्जी है, एक तो सीजन भी चल रहा है आलू गोभी का, और इसकी सब्जी बहुत ही बेहतरीन बनती है अगर इस तरह आप बनाएं तो। तो अगर हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो इसको लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटा का बटन दबाना बिल्कुल ही ना भूलिए। और आपको वीडियो बढ़िया लगे तो इसको अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। जो और जो हमारा सारा आप वीडियो देखते हैं पूरा पूरा, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और इतना बढ़िया कमेंट्स करते हैं उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो आलू तो जितना ही छोटा आलू देते हैं सब्ज़ी बनाने के लिए उतना ही बढ़िया है, क्योंकि छोटा आलू में टेस्ट ज़्यादा होता है। तो देखिए हमने छोटा से थोड़ा बड़ा लिया है आलू, और आलू को बढ़िया से धो लीजिए। नया आलू है तो इसको छिलका उतारने की कोई ज़रूरत नहीं है, इसको बढ़िया सा हाथों से मसल मसल के धो लीजिए। देखिए कितना मिट्टी निकला है इस आलू में। और आलू को दोबारा धो लीजिए, क्योंकि एक बार में मिट्टी निकलेगा नहीं। इसको बढ़िया से आलू को धो लीजिए। तो देखिए हम यहाँ तीन किलो आलू और चार किलो गोभी लिए हैं। तो हम ये सात किलो की सब्ज़ी बनाने जा रहे हैं। और देखिए आलू को हमने दोबारा धो लिया है। आलू गोभी की सब्ज़ी अगर आपको ऐसे ही फ्राई कर सकते हैं आलू को, और तेल में ही फ्राई कर सकते हैं। तो आप लोग बोलते हैं कि बढ़िया से सब्ज़ी बनना चाहिए। अगर आप बोलते हैं कि बढ़िया सब्ज़ी बनना चाहिए तो तेल मसाला उसमें ज़्यादा डलता ही है। अगर ज़्यादा तेल मसाला खाना है तो वैसे भी सेहत के लिए ठीक नहीं है। तो आप लोग को, आप लोग के ये जितने वीडियो मैं बना रहा हूँ ये सारा टोटली रिक्वेस्टेड वीडियो है। ये आप लोग का रिक्वेस्ट बना रहा हूँ, और जो भी और भी रिक्वेस्ट आप कीजिएगा तो उसको भी मैं बनाऊँगा। और देखिए गोभी को कैसे एक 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 दाना इसमें से ऐसे काट काट के निकाले, नहीं तो गोभी अगर बीच से काटिएगा तो और ज़्यादा टूट जाता है गोभी। एक एक गुच्छा में, एक गुच्छा में छोटा छोटा गुच्छा होता है, एक एक निकाल दीजिए और ऐसे ये डंठल को ऐसे काट दीजिए। और डंठल के भी, डंठल भी इसमें काट के आप आलू के बराबर साइज़ का काट के और डाल सकते हैं। देखिए और गोभी को एक ऐसे कोई जो बड़ा बड़ा पीस हो उसमें तीन कर दीजिए, चार कर दीजिए, छोटा हो तो दो कर दीजिए, और उससे भी छोटा हो तो बीच में एक बार चाकू लगा दीजिए ऐसे और रख दीजिए, ताकि बीच का डंठल कच्चा ना रह जाए। तो ये आलू गोभी की सब्ज़ी बहुत ही आजकल तो सीज़न चल रहा है तो बहुत ही बेहतरीन बन रहा है। और यही गोभी फिर बाद में टेस्ट नहीं आता, जैसे सीज़न इसका हट जाता है। गोभी, मटर, गाजर जितना भी चीज़ आप बनाते हैं तो सीजनल चीज़ तो सीज़न में खाना चाहिए, क्योंकि बहुत ही टेस्टी बनता है। ऑफ सीज़न में ऑफ जैसा हो जाता है ये।
तो देखिए आलू के पीस को हम छोटा छोटा काट देते हैं और गोभी जैसे गोभी को छोटा छोटा काट दिया उसे उसी हिसाब से आलू को काटें। आप जितना बड़ा काट सकते हैं काटिए, लेकिन आपके ऊपर है कि उसको फ्राई कैसे करेंगे और बनाएंगे कैसे। छोटा पीस रहने पे वो जल्दी मतलब उबल जाता है या फ्राई हो जाता है, और बड़ा बड़ा पीस होता है तो उसको थोड़ा टाइम लगता है और उसमें अंदर तक मसाला घुसता नहीं है। इस वजह से छोटा छोटा पीस काटें। ये देखिए हम कोई आलू में छः पीस कर रहे हैं, किसी में चार कर रहे हैं, किसी में दो कर रहे हैं, इतना ही। इससे मैंने मीडियम से छोटा आलू हम लिए हैं। तो अगर ये हमारा आलू गोभी की रेसिपी आपको पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटा का बटन दबाना तो बिल्कुल ना भूलें। और जितना आपने कमेंट्स किया है वो सारा मेरा ये आलू गोभी से लेकर सारा रेसिपी ढाबा स्टाइल है और मैं अपने ढाबे पे ही बनाता हूँ और आपको पता चल ही गया होगा। और हमारे व्यूअर्स का बहुत लोगों का रिक्वेस्ट है कि आपका ढाबा कहाँ है, तो मैं अपना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एड्रेस अपना डाल दिया हूँ। तो देखिए हम यहाँ पे दो तीन किलो, दो किलो के करीब मैं रिफाइन ऑयल दिया हूँ। ये आप बोलते हैं, हमारे व्यूअर्स बहुत लोग बोलते हैं कि आपका तेल बहुत काला है। तो देखिए मैं आपसे रियल बात बता दूं, आपको विश्वास हो या नहीं हो, मेरे ढाबे पे चार बजे मैं पाँच छः रिफाइन रोज़ काटता हूँ और सुबह के टाइम मैदा समोसा गूंदते समय, सब्ज़ी फ्राई करते समय ये सारा तेल ख़त्म हो जाता है। मैं तेल को चौबीस घंटे से कम यूज करता हूँ, ज़्यादा यूज नहीं करता हूँ। आप लोग बोलते हैं काला है तेल, इस ये कढ़ाई इतनी काली है तो आपको तेल कैसे सफ़ेद नज़र आएगा? अगर हाँ, अगर सफ़ेद पतीले में आप देखेंगे तो वो सफ़ेद दिखेगा। तो बहुत हमारे व्यूअर्स बोलते हैं कि आपका तेल बहुत गंदा है। तो मैं आपको रियली बात आज बता देना चाहता हूँ कि तेल ये चौबीस घंटा से पहले का है। ये एक आज अगर शाम को चार बजे लिया हूँ तो कल आठ नौ बजे तक ये तेल ख़त्म हो जाएगा। बस इतना ही मैं तेल रखता हूँ। तो मैं अपने व्यूअर्स से बताना चाहूँगा कि इसका ध्यान रखें कि आप जान लें तब किसी चीज़ को बोलें। ये देखिए हमने गोभी डाल दिया है और गोभी का गैस मैंने तेज़ कर रखा था। ये देखिए मैं गोभी आलू दोनों फ्राई कर दिया हूँ। तो पहले मैं आलू को डाल दिया हूँ, आलू फ्राई करके निकाल दिया। ये दूसरा चक्कर डाल रहा हूँ। देखिए तेज़ कितना गैस तेज़ है, क्योंकि आप अगर लो फ्लेम पर डालेंगे आलू को, गोभी को, किसी को, तो वो फ्राई बढ़िया से नहीं होगा और दूसरा होगा कि वो टूट जाएगा। तो देखिए हमारे ये गोभी फ्राई, ये आलू फ्राई हो गया है और इधर गोभी भी पहले फ्राई मैंने बोला था फ्राई कर दिया हूँ। और देखिए मैं पतीला, ये पतीला आपको काला दिखता है ना, ये ढाबे का पतीला है। मैं एक आप लोग के लिए स्पेशल पतीला ले आया हूँ, ये पहले की वीडियो बनी हुई है। तो ये सफ़ेद पतीला में आपको सब कुछ क्लियर दिख रहा होगा। ये जो काला दाग है ना, ये बढ़िया से रोज़ बढ़िया से पतीला को धोया जाता है। ये मत बोलिए कि सड़ा हुआ है या ऐसा है, ये सड़ा पतीला नहीं है, बनते बनते ऐसे इसमें दाग आ जाते हैं। घर में आप देखिएगा, कढ़ाई में आप पत, पतीले में बनाते हैं खाना तो देखिएगा नीचे से कितना काला होता है, साइड में काला हो जाता है। तो ऐसा नहीं कि काला है। और देखिए हमने एक पाव तेल रख के, क्योंकि फ्राई कर रखा था, एक पाव तेल दिया है, पचास ग्राम हरी मिर्च, एक बड़ा चम्मच जीरा और आधा किलो कटे हुई प्याज और यहीं पे दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट है और आधा किलो टमाटर पिसा हुआ है और स्वाद अनुसार नमक डाल दिए। ये आपको दोबारा मैं बताता हूँ मसाले की। इसमें ढाई सौ ग्राम रिफाइन ऑयल है और एक बड़ा चम्मच जीरा है, पचास ग्राम कटी मिर्च है और आधा किलो प्याज कटा हुआ है, आधा किलो टमाटर पिसा हुआ है। और यहाँ पे हमने डाला था हींग। हींग थोड़ा डालिए क्योंकि ये बाई का चीज़ है गोभी। और यहीं पर हम डाला एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च और एक बड़ा चम्मच यह धनिया पाउडर। और आप लोगों का बहुत व्यूअर्स का कमेंट्स था कि आप कौन मसाला यूज करते हैं, तो मैं टोटली काऊ ब्रांड मतलब गाय छाप मसाला यूज करता हूँ। और यहीं पे एक बड़ा चम्मच धनिया पत्ता डाल दिया, धनिया पाउडर डाल दिया और यहीं पे एक चम्मच गरम मसाला। इस टोटल मसाला हम काऊ ब्रांड लगाते हैं। ये दिल्ली में काऊ ब्रांड बहुत फेमस है और बढ़िया है, मतलब मसाला ठीक ठाक है और रेट भी सही है। तो इसको बढ़िया से हम भून देते हैं पाँच मिनट ये प्याज टमाटर को। और यहीं पे हमने जो गोभी और आलू फ्राई किया है वो इसमें डाल दिया। और गैस को धीरे रखें क्योंकि सारा कुछ भुना हुआ है, तो धीरे धीरे सारे मसाले को इसमें मिलाना है हम लोग को। तो ये मैंने पहले आलू डाल रखा है इसमें, क्योंकि अगर गोभी डाल देंगे तो ज़्यादा टूट जाएगा पहले। तो आलू को पहले बढ़िया चला लेते हैं और इसी में पानी डाल देंगे ताकि ये सारा मसाला पक जाए। और हमने इसमें अभी गोभी नहीं डाला है, क्योंकि अगर गोभी डाल देंगे पहले, गोभी पहले मत डालिए कभी भी, जब ये बढ़िया से खोल जाता है आपका मसाला तब गोभी डालिए, ताकि गोभी सीधा सीधा रहेगा। आलू तो टूटना नहीं है और गोभी टूट जाएगा तो बढ़िया दिखता नहीं है सब्जी। तो देखिए हमने इसमें अब जो गोभी दिया था वो भी डाल दिया। लगभग सात किलो आलू गोभी की सब्जी है और एक किलो करीब करीब मसाला भी हो गया इसमें। और मसाला का क्वांटिटी आप देखते ही हैं, मसाला एकदम कम से कम डालना जानते हैं, कम से कम मसाला डालिए तो आपकी सब्ज़ी एकदम बढ़िया बनेगी। और और भी आप वीडियो देख ही चुके हैं आप, तो हम मसाला कम डालते हैं। तो देखिए हमारा ये गोभी की सब्ज़ी खोल भी गई है और यहीं पे हम बहुत सारा धनिया पत्ता डाल देंगे। अगर ये हमारा आलू गोभी की रेसिपी पसंद आता है तो इसको लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और हमारा पूरा पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। और फिर कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि और भी आपको क्या वीडियो बन, बनवाना है। और जो भी आप कमेंट्स किए हैं वो मैं धीरे धीरे सब आपका पूरा कर रहा हूँ। तो देखिए हमारा गोभी की सब्ज़ी बन के तैयार हो गया। फिर हम मिलते हैं अगले रेसिपी में। जब तक के लिए राम राम जी।